हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे MicroTeaching साइकिल की। ये आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपका एक नंबर में यूपी टेट में हर साल पूछता है कि MicroTeaching का जो साइकिल होता है, देखिए यहाँ पे जो कितना छः स्टेप होते हैं। सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि जो MicroTeaching का जो साइकिल होता है वो छः स्टेप होते हैं इनके। फर्स्ट क्या है देखिए, प्लानिंग, पाठ योजना या नियोजन। इसके छह स्टेप हैं MicroTeaching के। फर्स्ट आपका प्लानिंग है, सेकंड टीचिंग, शिक्षण हिंदी में बोलते हैं, थर्ड आपका फीडबैक है, प्रतिपुष्टि, उसके बाद रीप्लानिंग, नेक्स्ट क्या है रीटीचिंग, उसके बाद नेक्स्ट रीफीडबैक। यहाँ पे इसका क्या मीन्स है, जो MicroTeaching का जो साइकिल है ये कैसे चलता है, हम इसकी बात करेंगे कि टीचर जब भी जो प्री सर्विस टीचिंग कराई जाती है, MicroTeaching को ही बोला जाता है। टीचर बनने से पहले टीचिंग कराई जाती है। जो बी, जो लोग बी एड बी टी सी करते हैं उनकी एक महीने की टीचिंग कराई जाती है। तो वो सबसे पहले क्या करते हैं कि जो भी उनको टॉपिक दिया जाता है पहले उसका पाठ योजना, पहले उसका प्लानिंग करते हैं। उसके बाद क्या करेंगे, टीचिंग कराते हैं। और वो जो टीचिंग कराने का जो टाइमिंग होता है वो कितना रखा गया है, तो छः मिनट रखा गया है। उसके बाद क्या करते हैं, जब वो टीचिंग करा लेते हैं उसके साथ साथ टीचिंग के साथ साथ फीडबैक भी लिया जाता है। तो यहाँ पे देखिए उसके बाद उनका फीडबैक लिया जाता है, वो कितना होता है तो छः मिनट, फीडबैक छः मिनट का होता है। उसके बाद रीप्लानिंग किया जाता है, उसके बाद फिर से रीप्लानिंग की जाती है, वो कितना होता है आपका बारह मिनट होता है। फिर से रीटीचिंग कराई जाती है, यहाँ पे रीप्लानिंग के बाद फिर से री रीटीचिंग कराई जाती है, वो आपका कितना होता है तो वो छः मिनट का होता है। उसके बाद फिर से री फीडबैक करा जाता है, क्योंकि MicroTeaching में इसका मीन्स ही क्या है कि टीचिंग के साथ साथ फीडबैक भी लिया जाता है। तो जो री फीडबैक होगा वो कितना होता है, छः मिनट का होता है। यही आपके क्या है, MicroTeaching साइकिल है। डायरेक्ट इसमें ऐसे क्वेश्चन आपका पूछ देता है कि जो रीप्लानिंग होती है, यहाँ पे रीप्लानिंग दे रखा है, इसकी टाइमिंग कितनी होती है, MicroTeaching जो रीप्लानिंग होती है वो कितनी होती है, तो बारह मिनट होती है। यहाँ पे ऑप्शन में आपको दे देगा छः मिनट भी दे देगा, बारह मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, तो उसमें जो आंसर कौन सा सही होगा आपका बारह मिनट, क्योंकि रीप्लानिंग बारह मिनट का होता है। अगर री फीडबैक की बात की जाए तो वो छः मिनट का होता है, क्योंकि ऐसे डायरेक्ट आपका क्वेश्चन पूछ सकता है। रीप्लानिंग बारह मिनट का होता है, रीफीडबैक छः मिनट का होता है और रीटीचिंग वो भी आपका छः मिनट का होता है। ये सारे जो पॉइंट हैं आपके ये आपको याद होने चाहिए क्योंकि ये डायरेक्ट पूछ देता है यूपीटेट में। अगर टोटल की बात की जाए यहाँ पे MicroTeaching की टोटल की बात की जाए, टोटल टाइम की, तो वो कितना होता है, छत्तीस मिनट का होता है। MicroTeaching की जो टाइम पीरियड होती है टोटल, वो छत्तीस मिनट होती है। ये प्लानिंग से लेकर के और री फीडबैक तक ये आपका छत्तीस मिनट का होता है। यहाँ पे देखिए ये सर्किल बना रखे हैं हमने कि पहले हम क्या करते हैं, प्लानिंग, उसके बाद टीचिंग, टीचिंग आपकी, उसके बाद फीडबैक, फिर से रीप्लानिंग होता है, उसके बाद फिर से रीटीचिंग, फिर देन री फीडबैक। और इसका टाइम कितना कितना होता है ये आप यहाँ पे नोट कर सकते हो या स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। टोटल टाइम पीरियड होता है MicroTeaching का छत्तीस मिनट। ये आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो या कॉपी में नोट डाउन भी कर सकते हो। Thank you.